गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में मौर्य राजवंश का इतिहास के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, यूट्यूब चैनल india olddays में आपका स्वागत है। मौर्य राजवंश के बारे में पढ़ने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि हमने पहले वाले वीडियोज़ में मगध साम्राज्य के राजवंशों के बारे में पढ़ा था, जिसमें कई राजवंशों ने मगध पर शासन भी किया था, जैसे कि हर्यक वंश है, शिशुनाग वंश है, शिशु वंश तथा नागवंश, और उसके बाद में आता है मौर्य वंश। इन्होंने मगध साम्राज्य में अपना अपना शासन किया था और महाजनपदों के बारे में भी हमने पढ़ा था। तो मगध साम्राज्य है वह सबसे, जितने जो भी सोलह महाजनपद हुए हैं उनमें मगध महाजनपद है वह सबसे शक्तिशाली महाजनपद माना गया है। तो हम इस वीडियो में मौर्य वंश के बारे में पढ़ेंगे, जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। मौर्य साम्राज्य का संस्थापक चन्द्रगुप्त मौर्य था, जिसने चाणक्य की सहायता से अंतिम नंदवंशीय शासक घनानंद को पराजित कर 25 वर्ष की आयु में अर्थात 322 ईसा पूर्व में मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। ठीक है ना। तो पढ़ते हैं मौर्य साम्राज्य। मौर्य राजवंश प्राचीन भारत का एक शक्तिशाली एवं महान राजवंशीय क्षत्रिय वंश था। इसकी स्थापना का श्रेय चन्द्रगुप्त मौर्य को दिया जाता है। मौर्य साम्राज्य के विस्तार एवं उसे शक्तिशाली बनाने का श्रेय सम्राट अशोक को दिया जाता है। ठीक है ना। अब देखिएगा मौर्य साम्राज्य का विस्तार कहाँ से कहाँ तक था, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने महत्वपूर्ण जो जानकारी है वो ही दी है, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और आगे भी हम जो ये शासक है, चन्द्रगुप्त मौर्य है, बिंदुसार है, अशोक है, इनके बारे में अलग-अलग से वीडियो भी बनाएंगे। तो देखिएगा यहाँ पे हमने संक्षिप्त और महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान की है। देखिएगा, चन्द्रगुप्त मौर्य ने 322 ईसा पूर्व में इस साम्राज्य की स्थापना की और तेजी से पश्चिम की तरफ अपना साम्राज्य, अपने साम्राज्य का विकास किया। उसने कई छोटे-छोटे क्षेत्रीय राज्यों के आपसी मतभेदों का फायदा उठाया, जो सिकन्दर के आक्रमण के बाद पैदा हो गए थे। 316 ईसा पूर्व तक मौर्य वंश ने पूरे उत्तर पश्चिम भारत पर अधिकार कर लिया था। चक्रवर्ती सम्राट अशोक के राज्य में मौर्य वंश का वृहद स्तर पर विस्तार हुआ।
सम्राट अशोक के कारण ही मौर्य साम्राज्य सबसे महान एवं शक्तिशाली बनकर विश्व भर में प्रसिद्ध हुआ था। तो देखिए जो सोलह महाजनपद थे उसमें से जो मगध महाजनपद है वह सबसे शक्तिशाली महाजनपद था और लास्ट में मगध साम्राज्य है वह अपना विस्तार भी काफ़ी कर लेता है। तो देखिएगा मौर्य वंश के प्रमुख शासक चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार जिसे अमित्र खाद भी कहा गया है, और अशोक महान, इन सब के बारे में हम अलग से भी आपको पढ़ाएंगे। तो देखिएगा यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य, तो चंद्रगुप्त मौर्य इसका समय क्या था? 323 ईसा पूर्व से दो सौ पचानवे ईसा पूर्व, ठीक है, 323 ईसा पूर्व से दो सौ पचानवे ईसा पूर्व है। चंद्रगुप्त के प्रारंभिक जीवन के ज्ञान के लिए हमें मुख्यतः बौद्ध स्रोतों पर ही निर्भर रहना पड़ता है। यद्यपि वह साधारण कुल में उत्पन्न हुआ था तथापि बचपन से ही उसमें उज्जवल भविष्य के सूचक महानता के सभी लक्षण विद्यमान थे। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार चंद्रगुप्त का पिता मौर्य नगर का प्रमुख था। जब वह अपनी माता के गर्भ में था तब भी उसके पिता की किसी सीमांत युद्ध में मृत्यु हो गई। उसकी माता अपने भाइयों द्वारा पाटलिपुत्र में सुरक्षा के निमित्त पहुंचा दी गई। यही चंद्रगुप्त का जन्म हुआ था। जन्म के साथ ही वह एक गोपालक को समर्पित कर दिया गया। अपनी प्रतिभा के कारण उसने शीघ्र ही अपने समवयस्क बालकों में प्रमुखता हासिल कर ली। वह बालकों की मंडली का राजा बनकर उनके आपसी झगड़ों का फैसला किया करता था। इसी प्रकार एक दिन जब वह राजकिलम नामक खेल में व्यस्त था, चाणक्य उधर से जा निकला। तो देखिएगा राजकिलम क्या है, चंद्रगुप्त मौर्य जो खेल खेलते थे उसका नाम था राजकिलम। अपनी सूक्ष्म दृष्टि से चाणक्य ने इस बालक के भावी गुणों का अनुमान लगा लिया। उसने शिकारी को एक हजार कार्षापण देकर चंद्रगुप्त को खरीद लिया। चंद्रगुप्त के साथ चाणक्य तक्षशिला आया। तक्षशिला उस समय विद्या का केंद्र था और चाणक्य वहां का आचार्य था। उसने चंद्रगुप्त को सभी कलाओं तथा विद्याओं की विधिवत शिक्षा दी। अतिशीघ्र वह सभी विद्याओं में पारंगत हो गया। यह युद्ध विद्या में भी पर्याप्त निपुण हो चुका था। ऐसा लगता है कि चंद कि तक्षशिला में ही सैनिक शिक्षा ग्रहण करते हुए वह अपने समय के एक महान विजेता सिकन्दर से मिला था तथा वह उसके सैनिक प्रशिक्षण का एक ही अंग था। चंद्रगुप्त के विषय में प्लूटार्क तथा जस्टिन जैसे लेखकों ने बड़ा ही रोचक विवरण दिया है। जस्टिन हमें बताता है कि सिकन्दर उसकी स्पष्टवादिता से बड़ा रुष्ट हुआ तथा उसे मार डालने का आदेश दिया, किंतु शीघ्रता से भागकर उसने अपनी जान बचाई थी।
और चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में हम ज़्यादा डिटेल से आगे के वीडियोज़ में आपको बताएंगे। देखिएगा, बिंदुसार या फिर जिसको अमित्रघात भी कहा गया है। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु के बाद उसका पुत्र बिंदुसार मौर्य साम्राज्य की गद्दी पर बैठा। ठीक है, बिंदुसार है, इसने दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक शासन किया था। बिंदुसार को जितना साम्राज्य अपने पिता चंद्रगुप्त मौर्य से उत्तराधिकार में प्राप्त हुआ उसको उसने बिना किसी नुकसान के बनाए रखा। जैन परंपराओं में बिंदुसार की माता का नाम दुर्धरा मिलता है। बिंदुसार का अलग-अलग ग्रंथों में अलग-अलग नामों से वर्णन किया गया है। जैसे जैन ग्रंथों में बिंदुसार को सिंहसेन कहा गया है, यूनानी लेखकों ने अमित्रोकेटस कहा है, पुराण, पुराण है वो बिंदुसार को भद्रसार या अमित्रघात कहते हैं। यूनानी लेखकों ने उसे अमित्रो, अमित्रोकेडीज कहा है, जिसका संस्कृत में रूपांतरण अमित्रघात अर्थात शत्रुओं को नष्ट करने वाला होता है। यह उसकी उपाधि थी। ठीक है ना, बिंदुसार की उपाधि थी अमित्रघात। जैन ग्रंथ उसे सिंहसेन कहते हैं। ठीक है, तो बिंदुसार को जैन ग्रंथों में सिंहसेन, यूनानी इतिहासकार है वह अमित्रोकेटस, पुराण है वो भद्रसार या अमित्र खात भी कहते हैं। ठीक है, अब देखिएगा अगला शासक आता है अशोक महान। बिंदुसार की मृत्यु के बाद उसका सुयोग्य पुत्र अशोक विशाल मौर्य साम्राज्य की गद्दी पर बैठा। अशोक विश्व इतिहास के उन महानतम सम्राटों में अपना सर्वोपरि स्थान रखता है जिन्होंने अपने युग पर अपने व्यक्तित्व की छाप लगा दी है तथा भावी पीढ़ियां जिनका नाम अत्यंत श्रद्धा एवं कृतज्ञता के साथ स्मरण करती हैं। निसंदेह है उनका शासनकाल भारतीय इतिहास के उज्ज्वलतम पृष्ठ का प्रतिनिधित्व करता है। अशोक के बहुत से अभिलेख प्राप्त हुए हैं, लेकिन हमें उसके प्रारंभिक जीवन के लिए मुख्यतः बौद्ध साक्ष्यों, दिव्यावदान तथा सिंहलीय अनुश्रुतियों पर ही निर्भर रहना पड़ता है। इनसे ऐसा पता चलता है कि अशोक अपने पिता के शासनकाल में अवंती अर्थात उज्जैनी का उपराजा अर्थात वायसराय था। ठीक है, बिंदुसार की बीमारी का पता चलते ही वह पाटलिपुत्र आया। सिंहलीय अनुश्रुतियों से पता चलता है कि उसने अपने निन्यानवे भाइयों की हत्या करके राज सिंहासन प्राप्त किया।
परंतु उत्तराधिकार के इस युद्ध का समर्थन स्वतंत्र प्रमाणों से नहीं होता है। सिंहली अनुश्रुतियों में दी गई कथाएं प्रमाणित नहीं हैं तथा अशोक के अभिलेखों के साक्ष्य से उनमें से अधिकांश का खंडन हो जाता है। उदाहरण के लिए अशोक के अभिलेखों में अशोक को अपने निन्यानवे भाइयों का हत्यारा बताया गया है, परंतु अशोक के पांचवें अभिलेख में उसके जीवित भाइयों की परिवार भाइयों के परिवार का उल्लेख मिलता है। ठीक है, अभिलेख के साक्ष्य से ये भी ज्ञात होता है कि अशोक के शासन के तेरहवें वर्ष में उसके अनेक भाई तथा बहन जीवित थे, जो साम्राज्य के विभिन्न भागों में निवास करते थे। उसके कुछ भाई विभिन्न प्रदेशों के वायसराय भी थे, परंतु पुनः बौद्ध ग्रंथ अशोक के बौद्ध होने के पूर्व के जीवन को हिंसा, अत्याचार तथा निर्दयता से युक्त बताते हैं और उसे चंड प्रद्यो सॉरी उसे चंड अशोक कहते हैं। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने मौर्य शासनकाल के बारे, मौर्य वंश के शासनकाल के बारे में संक्षिप्त तौर से जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियोज में हम आपको चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक महान, इन सब के बारे में अच्छे से बताएंगे। यदि आपने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन प्राप्त हो और इतिहास से संबंधित जानकारी आप प्राप्त कर सको। धन्यवाद।